मतलब हुआ kinetic energy of planet in elliptical orbit around the sun. चलो elliptical ऑर्बिट हम सबको पता है कि elliptical ऑर्बिट जब होता है तो यहाँ सन इस फोकस पे होता है, ठीक है। चलो तो सन अगर फोकस पे है तो ए बी सी डी पे A B C, A B C कुछ ज्यादा ही बोल दिया, तो ए बी सी पे kinetic energy कंपेयर करना है यार। ए बी सी कहाँ, देखो ए यहाँ है, बी यहाँ है, सी यहाँ है, ठीक है। हम सबको पता है कि एंगुलर मोमेंटम जो होता है वो कंजर्व रहता है। एंगुलर मोमेंटम क्या होता है बोलो? कंजर्व रहता है। क्यों कंजर्व रहता है? क्योंकि नेट टॉर्क जीरो होता है। हर पॉइंट पे एक ही फोर्स लगेगा जो सेंटर सन के फोकस से गुजरेगा। तो अगर यहाँ पे टॉर्क लोगे तो टॉर्क क्या बन जाएगा? जीरो बन जाएगा। तो टॉर्क जो है वो सिस्टम में जीरो है, तो एंगुलर मोमेंटम कंजर्व है। तो इन तीनों पॉइंट पर अगर एंगुलर मोमेंटम कंजर्व है तो ये एम बी आर होता है। एंगुलर मोमेंटम क्या होता है? एम बी आर, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ, ठीक है, कि जो है V is directly V is inversely proportional to R, ठीक है। एंगुलर मोमेंटम क्या है? कांस्टेंट है, किसी भी पॉइंट पर लगा सकते हो। M one V one R one is equal to M two V two R two, ठीक है। कितने भी पॉइंट पे लगाओ सब पे सेम आएगा, angular momentum M V R constant value आएगी, ठीक है ना। तो इसका मतलब ये हुआ जो पॉइंट सबसे दूर है उसकी वेलोसिटी सबसे कम होगी और उसके पास kinetic energy सबसे ज्यादा होगा planet की, क्योंकि मास तो सेम है। तो ये पॉइंट फोकस से सबसे दूर है तो इसके पास वेलोसिटी यहाँ पर मैक्सी डिस्टेंस अधिक है तो वेलोसिटी, गलत लिख रहा हूँ ना, डिस्टेंस सबसे अधिक है तो वेलोसिटी यहाँ पे मिनिमम होगी, मतलब kinetic energy मिनिमम होगी। यहाँ सबसे पास है, ये वाला डिस्टेंस सबसे कम है तो यहाँ पर वेलोसिटी इधर होगी, मान लो मान लिया मैं ऐसे जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर वेलोसिटी मैक्सिमम होगी क्योंकि डिस्टेंस कम है तो वेलोसिटी मैक्सिमम होगी, तो यहाँ पर kinetic energy मैक्सिमम होगा। ए पर kinetic energy सबसे अधिक होगा और सी पर kinetic energy सबसे कम होगा, बाकी बीच में होंगे, ठीक है। मतलब ए ऑप्शन सही है, the conservation of the angular momentum. इसीलिए planet पास आते हैं तो उनकी स्पीड बढ़ जाती है, ठीक है। If the mass of the sun were ten times the smaller, अगर सन का मास टेन टाइम स्मॉलर है and the universal gravitational constant is ten times larger in magnitude, ठीक है। चलो जो सन का मास है वो तो रहने दो, एक कांस्टेंट क्वांटिटी कर दिया गया, मान लिया गया, लेकिन ग्रेविटेशनल कांस्टेंट जो है दस गुना बढ़ गया, ठीक है, टेन टाइम्स बढ़ गया, तो इसमें से सही कौन कौन सा सही नहीं है, ठीक है। चलो अगर दो पार्टिकल हैं, एक सन है एक अर्थ है, ठीक है, दो पार्टिकल है, इनके बीच ग्रेविटेशनल फोर्स लिखे हो तो G M one M two over R का स्क्वायर, ठीक है, G M one M two over R का स्क्वायर, ये पूरा मैं कांस्टेंट मान लेता हूं। तो जो फोर्स है वो ग्रेविटेशनल डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है कैपिटल जी के, क्योंकि जी अब ज्यादा हो गया ना भाई, जी ज्यादा हो गया तो फोर्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, ज्यादा हो जाएगी।
मतलब ग्रेविटी स्ट्रांग हो जाएगी यार, ग्रेविटी तगड़ी हो जाएगी, स्ट्रांग हो जाएगी। कैपिटल जी की वैल्यू दस गुना बढ़ा दोगे तो ग्रेविटी पहले से तो स्ट्रांग हो ही जाएगी यार। तो ग्रेविटी अगर पहले से स्ट्रांग हो गई तो रेन ड्रॉप फॉल फास्टर, बिल्कुल सही बात है भाई। अगर ग्रेविटी ज़्यादा तगड़ी हो जाएगी तो अर्थ पे रेन ड्रॉप क्या होगा, बहुत तेजी से गिरेगा, ठीक है। हम सभी लोगों का टारगेट है अर्थ के सेंटर पे जाना, ठीक है। अगर हमारा जिस चेयर पर बैठा हूँ चेयर टूट जाए, टेबल टूट जाए, फर्श फिसल जाए, तो हम सभी कहाँ जाएंगे, अर्थ के सेंटर पर एक्सेलरेट होंगे। तो अर्थ के सेंटर पर ये ड्रॉप बहुत तेजी से एक्सेलरेट होगा क्योंकि पहले ग्रेविटी बढ़ गई, तो ये ये तो सही है। Not correct, walking on the ground could become more difficult, obviously भाई अगर ग्रेविटी बढ़ा दोगे तो ग्रेविटेशनल फोर्स बढ़ जाने की वजह से चलना क्या हो जाएगा, अर्थ हमको बहुत तगड़े स्ट्रॉन्ग से अट्रैक्ट करके रख लेगी ना, ठीक है। अब मान लो अर्थ इतना ग्रेविटी लगा दी कि अर्थ के साथ ये आदमी चिपक गया, अब ये चल ही नहीं सकता यार, इतना स्ट्रॉन्ग ग्रेविटेशनल फील्ड हो गया, ठीक है ना। तो अभी नॉर्मल है सब कुछ, ठीक है, हम आराम से चलते हैं, ठीक है। इसके बजाय अगर ग्रेविटी ग्रेविटी कम हो गया, ठीक है, तो यार बहुत आसानी, चलने में बहुत आराम होगा। और ग्रेविटी खत्म ही हो गया तो हम स्पेस में आ जाएंगे, तैरने लगेंगे और भी चलना आसान हो गया, ठीक है। Time period of a simple pendulum on the earth surface, ये क्या है, ये भी सही है, ठीक है। मतलब हमें not correct लिखना, मतलब ये सही है, तो इस क्वेश्चन के हिसाब से ये गलत है, ठीक है। Time period, time period simple pendulum का क्या होता है, two pi L by G under root होता है, बोलो। तो अगर ग्रेविटी बढ़ गई तो टाइम पीरियड भी तो बढ़ गया, ठीक है। तो time period simple earth will, gravity बढ़ गई तो टाइम पीरियड घट गया, ग्रेविटी बढ़ गई तो टाइम पीरियड घट गया, मतलब ये भी सही है, मतलब इस क्वेश्चन के हिसाब से गलत है। मतलब एक ही ऑप्शन बचा हम लोगों को, that is the D option, ठीक है। G on earth will not change, बिल्कुल गलत बात है। अगर इसको टेन टाइम्स करोगे तो इनके बीच जो दो पार्टिकल उनके बीच लगने वाला फोर्स की वैल्यू बदल जाएगी, फोर्स की वैल्यू बदल जाएगी तो जी बदल जाएगा।